नमस्कार साथियों, कैसे आप सभी? आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। इस होली को मनाने और भी ज्यादा धमाकेदार हम लेकर आ चुके हैं अपने सभी कोर्सेज पे 70% तक का डिस्काउंट। यानी अगर आप एसएससी, रेलवे, उत्तर प्रदेश की किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपको सभी पर 22 तारीख से लेकर 28 मार्च तक का 70% तक का डिस्काउंट देखने को मिलेगा। तो देर किस बात की, अभी डाउनलोड करिए MD classes का official app, Google Play Store पर सर्च करके खुद को रजिस्टर करिए, अपना नाम, मोबाइल नंबर, बाकी सभी चीजें डालकर पेड कोर्स वाले सेक्शन में जाइए और अपने मन पसंदीदा कोर्सेज को चुनिए। ज्वाइन पर क्लिक करते ही आपके व्हाट्सएप पर पेमेंट लिंक आ जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करते ही पेमेंट कर दीजिएगा। ध्यान रखिएगा, यह पूरा ऑफर बिना किसी कूपन कोड के आपको देखने को मिलेगा और पेमेंट के बाद आपके माई कोर्सेज में आपके कोर्सेज दिख जाएंगे। किसी भी समस्या या जानकारी के लिए आप दिए गए नंबरों पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। धन्यवाद। नमस्कार साथियों, कैसे आप सभी? आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। इस होली को मनाने और भी ज्यादा धमाकेदार हम लेकर आ चुके हैं अपने चलिए भाई, नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का MD classes के यूट्यूब चैनल में। क्या हाल चाल है सभी के? आशा करते हैं कि सब शानदार, बढ़िया और जबरदस्त चल रहा होगा। तो आप सभी के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण वीडियो थी, जिसका आप सभी लगातार कई दिनों से इंतजार कर रहे थे कि सर सबने वीडियो बना दी कि टेक्नीशियन में कुल मिला के किसी ने कहा कि 2 लाख फॉर्म पड़ चुके हैं, किसी ने कहा 3 लाख फॉर्म पड़ चुके हैं। कुछ ऐसे भी वीडियोज है जहां पर आपको ये जानने को मिलेगा बच्चों की लगभग 5 लाख के आसपास टेक्नीशियन में फॉर्म पड़ चुके हैं। मैंने इस वीडियो को बनाने से पहले पिछले 2 से 3 दिनों में टेक्नीशियन में कितने फॉर्म बढ़े इसके लिए लगभग लगभग 20 से ज़्यादा जो भी मुझे लगता था कि चैनल्स इस चीज़ को लेकर सच बता सकते थे उन लोगों की मैंने वीडियो देख ली है। इसके अलावा रेलवे की तरफ से क्या ऑफिशियल हो सकता था वो भी डाटा तलाशने की कोशिश करी है। एएलपी की ही तरह से जैसे एएलपी में मैंने आपके लिए सबसे आखिरी में वीडियो बनाया था, लेकिन इस चीज़ की गारंटी मैं नहीं दे रहा था कि भाई कुल मिला के इतने फॉर्म पड़े हैं, क्या ये सिर्फ रजिस्ट्रेशन के थ्रू बताया जा सकता है जो रजिस्ट्रेशन नंबर है, तो बिल्कुल नहीं बताया जा सकता। और टेक्नीशियन में तो हालत इससे कहीं ज़्यादा बुरी है। टेक्नीशियन के रजिस्ट्रेशन नंबर इस तरीके से अलग है कि हम उसमें ये चीज़ कंफर्म नहीं कर सकते कि कितने फॉर्म पड़े हैं या कितने फॉर्म पड़े, इस चीज़ को हम बिल्कुल भी डिसाइड नहीं कर सकते। आइए इस वीडियो में सारी बातों को बहुत ध्यान से समझेंगे। बच्चों के लिए जो सही होगा वो इस वीडियो में बात करेंगे जो हमेशा से करते आए हैं, और क्या आपको इससे कोई फर्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, उन सभी चीज़ों के ऊपर बच्चों बहुत डिटेल से हम यहाँ पर ध्यान देने वाले हैं। अब यहाँ पर टेक्नीशियन की अगर मैं कुल मिला के भर्तियों के बारे में बात करूंगा तो फॉर्म इसके शुरुआत हो चुके हैं। जिन्होंने फॉर्म को नहीं भरा अब फॉर्म को भर लीजिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंतजार करने का मतलब ये हो जाता है कि आपके लिए कहीं ना कहीं इशूज आ जाना किसी भी चीज़ में, चाहे वो फॉर्म भरने को लेकर वहां पर कोई समस्या आ जाना या बाकी सभी चीज़ों में लेकर कोई समस्या आ जाना, तो आपके लोगों जब समस्या आ जाती है तो आपको कहीं ना कहीं इस चीज़ को लेकर परेशानी भी होगी। इसलिए वो सभी चीज़ें दिमाग से हटाकर सिर्फ फॉर्म को भरना शुरुआत करिए।
अगर मैं नंबर ऑफ हाईएस्ट वैकेंसी की बात करूंगा, क्योंकि टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड में 8000 से ज्यादा पद हैं। अब मैं पहले टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड में बात करूंगा तो सबसे ज्यादा भर्ती बच्चा मुंबई से है। मुंबई से बहुत सारे बच्चों ने अप्लाई करा था। एक बार मेरे साथी ये बताइए कि आप में से कितने ऐसे भाई बहन हैं जिन्होंने और आपके पास टेक्नीशियन का जो फॉर्म है वो भर दिया है, चाहे वो ग्रेड एन का फॉर्म हो वो भर दिया, चाहे वो ग्रेड थर्ड का फॉर्म हो वो भर दिया। अगर आपने भर दिया है तो कमेंट बॉक्स में यस बता दीजिए और साथ ही साथ अपने जोन का नाम जरूर बता दीजिए कि सर मैंने इस वाले जोन से अप्लाई करा है। जो जिस भी जोन से अप्लाई करा होगा वो सारे बच्चों उस जोन का नाम जरूर बता दीजिएगा। तो आदित्य कह रहे हैं सर अभी तक नहीं भरा है, आशीष ने नहीं भरा है, संख्या लगभग मुझे बराबर बराबर देखने को मिल रही है, इसके पीछे का क्या कारण है ये आपको अच्छे से पता है। कोशिश करिए कि फॉर्म को भर दीजिए। इतना सारा समय लेना ये ये दिखाता है कि आप कहीं ना कहीं इस पेपर को लेके या तो कॉन्फिडेंस में नहीं है या इतने सीरियस नहीं है कि चलो देखा जाएगा फॉर्म जैसा होगा वैसा भरेंगे। तो फॉर्म को बच्चों जरूर भर लीजिए, ठीक है। अब भरने से पहले ये वाली वीडियो देख लेना, लेकिन ये इसके बाद भर लेना, ज्यादा इधर उधर मत भागना, नहीं परेशान होना पड़ेगा। सबसे ज्यादा भर्ती कहां से है? मुंबई से। तो सीधी सी बात है, मैं भी चाहे जितना बोल लूं या बाकी सभी लोग चाहे जितना बोल ले, फॉर्म मुंबई से सबसे ज्यादा पड़ेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। इसके बाद दूसरे नंबर पर वैकेंसी है बिलासपुर से। बिलासपुर से ज्यादातर बच्चा फॉर्म भरेगा क्योंकि एएलपी का जो वैकेंसी था वो बिलासपुर से सबसे ज्यादा था, तो ज्यादातर बच्चों ने वहां पर बिलासपुर चूज कर लिया था। अब यहां पर भी बिलासपुर में नंबर सेकंड पे वैकेंसीज है, तो बच्चा ये सोचेगा कि चाहे ग्रेड वन का हो चाहे वो ग्रेड थर्ड का हो, बिलासपुर अगर फॉर्म भरेगा तो उसकी वही नौकरी लग जाएगी, वहीं पर दोनों में से जो भी हो पाएगा वो भर देगा। ज्यादातर बच्चा इस थिंकिंग के हिसाब से बिलासपुर भरेगा। बिलासपुर में और चेन्नई में कोई खासा फर्क देखने को नहीं मिलेगा। चेन्नई में थोड़ी वैकेंसीज आपके पास बिलासपुर से ज्यादा थी। अहमदाबाद में फिर छह सौ सतासी वैकेंसी है, सिकंदराबाद में छह सौ अड़सठ है और फिर गुवाहाटी में आपके पास छह सौ आठ है। मैं अगर आपको सच बताऊं कि आपको कहां से फॉर्म भरना चाहिए तो ये इन वैकेंसीज पे डिपेंड तो करता है कि कितनी जहां पर वैकेंसीज होगी बच्चा वहां पर ज्यादा फॉर्म पड़ेगा, ये बात बिल्कुल सत्य है। लेकिन दूसरा ये भी चीज देखो, जब आप रेलवे की नोटिफिकेशन देखते हो तो वहां सबसे पहला पेज क्या होता है, इंडिया का मैप होता है। उस मैप में आप देखो आप किस लोकेशन पर हैं, आपके पास में कौन सा जोन पड़ रहा है, क्या उस जोन में ज्यादा भर्तियां हैं। अगर ज्यादा भर्तियां हैं तो वहां से फॉर्म भर दीजिए। अगर आप उतना हेडेक नहीं लेना चाहते हैं कि मैं अपने मैप में जाऊं, लोकेशन से देखूं मेरे पास में कौन सा जोन है, मैं उतना हेडेक नहीं लेना चाहता हूं, तो मैं सिंपल से एक काम करूंगा कि पहला वाला जहां पर सबसे ज्यादा भर्ती है इस वाले जोन को छोड़ के सेकंड में, तीसरे में और चौथे में जो भी मुझे अच्छा लगेगा वो मैं फॉर्म भर दूंगा, या अपनी तीन उंगलियां किसी को पकड़ा दीजिएगा कि जिन्हों में से उसने जो भी आपकी उंगली पकड़ ली, जो आप चाहते होंगे वही फॉर्म आप भर देना। यही एक सही रास्ता है, दूसरा कोई रास्ता नहीं है। क्योंकि अगर चूज करना चाहते हैं तो हम कभी ये नहीं चूज कर सकते कि वैकेंसी ज्यादा है तो फॉर्म यहीं से भर लो सिलेक्शन हो जाएगा, या वैकेंसीज कम है तो फॉर्म यहीं से भर लो सिलेक्शन हो जाएगा। यही बिल्कुल सच्चाई भी है, चाहे आप कितना भी कोशिश क्यों ना कर लो। इस चीज को मैं इसलिए भी बोल रहा हूं क्योंकि टेक्नीशियन में खूब ज्यादा कंपटीशन होगा। सिर्फ एक पेपर होने वाला और एक पेपर में आईटीआई वाला बच्चा भी होगा और उसी में बहुत सारे बच्चे होंगे, तो सोचो सिर्फ एक पेपर के लिए नौ हज़ार भर्तियों के कितना बड़ा कंपटीशन होने वाला, ये मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है।
अब मैं ग्रेड फर्स्ट वाले बच्चों पे आता हूं तो यहां पर सबसे ज्यादा भर्ती वही मुंबई में, फिर आपके पास बिलासपुर में, इसी तरीके से लगभग लगभग हर जोन से कहीं ना कहीं भर्तियां देखने को मिलेगी। अब जिस वीडियो का आप सभी इंतजार कर रहे थे कि कुल मिला के कितने फॉर्म पड़े गए, मैं आपको सच बताऊंगा और आपसे माफी भी चाहता हूं कि मैंने पूरी वीडियो हर जगह तलाश लिया, लेकिन अभी तक कहीं भी ऑफिशियल कुछ भी डाटा नहीं मिला है कि कहां से कितने फॉर्म पड़े गए। चाहता तो मैं भी वीडियो बना देता और तुरंत मैं तो देख रहा हूं कि कई सारे ऐसे अध्यापक हैं जिन्हें नहीं करना चाहिए बच्चों के साथ ऐसा, कि वो हर दिन हर सुबह सुबह उठ रहे हैं और कह रहे हैं लो आज तक का अपडेट कुल मिला के इतने फॉर्म पड़ेगा। ऐसा करने से क्या फायदा होगा? किसी के पास कोई डाटा नहीं, कोई रजिस्ट्रेशन नंबर से नहीं जान सकता कि कितने फॉर्म पड़े गए। मैंने उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल का एग्जांपल आप सभी को दिया था, आपके कोई भी साथी या भाई बहन होंगे उन्हें पता होगा उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के पेपर में अगर हम रजिस्ट्रेशन से देखेंगे तो लगभग 24 लाख कुछ फॉर्म आ रहे थे। सबने बताया कि 24 लाख फॉर्म पड़े हैं, लेकिन जब official data Uttar Pradesh police भर्ती बोर्ड ने दिया तो कुल मिला के उनचास लाख से ऊपर फॉर्म पड़े थे। तो हम इस बात को कैसे बोल सकते हैं कि सिर्फ रजिस्ट्रेशन नंबर के हिसाब से इतने फॉर्म पड़े हैं जो एएलपी में मैंने कहा था। एएलपी के लिए आरटीआई भी डाल रखा है, अभी रिप्लाई आने का समय का इंतजार कर रहे हैं और आशा यही है कि रिप्लाई बहुत जल्द देखने को मिल जाएगा, क्योंकि कुल मिला के एएलपी के फॉर्म भरने का समय समाप्त हो चुका है। क्या टेक्नीशियन में आरटीआई रिप्लाई डाला है? अभी नहीं डाला बच्चा, क्योंकि अभी सिर्फ फॉर्म भरा रहे हैं और अभी आरटीआई रिप्लाई डालेंगे तो वो यही बोलेंगे कि फॉर्म अभी प्रोसेस हो रहा है, तो हम ये बात की कंफर्मेशन नहीं कर सकते कि कुल मिला के कितने फॉर्म भरे हैं। आरटीआई रिप्लाई जिस दिन फॉर्म भरना खत्म हो जाएगा उसके अगले दिन मैं खुद ही डाल दूंगा। आरटीआई रिप्लाई के बाद लगभग एक महीने का समय का इंतजार लगता है, एक महीने के अंदर वो रिप्लाई दे देंगे तो वीडियो आपके लिए बना दूंगा। जैसे ही एएलपी का आरटीआई रिप्लाई आएगा वो भी मैं वीडियो आपके लिए बना दूंगा, तो आपको वहां से भी पता चल पाएगा कि एएलपी में कितने फॉर्म पड़े हैं। क्योंकि ज्यादातर साथी जो इस वीडियो को देख रहा होगा वो एएलपी के लिए भी अप्लाई करा होगा और टेक्नीशियन के लिए भी करा होगा। बहुत कम ऐसे साथी होंगे जिन्होंने सिर्फ एएलपी में अप्लाई करा होगा, या बहुत कम ऐसे साथी होंगे जिन्होंने सिर्फ टेक्नीशियन में अप्लाई करा होगा। हाँ या ना, ये बात बिल्कुल सच है। तो मैं इस वीडियो में आपको कोई भी डाटा ऐसा नहीं दे पा रहा हूं कि एक्चुअली में किस जोन से कितने फॉर्म पड़े हैं, किस जोन से कितने फॉर्म नहीं पड़े हैं, क्योंकि कुछ भी कंफर्म नहीं है कि कहां से कितने फॉर्म भरे हैं। और आपसे भी गुजारिश करूंगा इतनी जल्दीबाजी मत करिए। जो फॉर्म इतने पहले शुरू हुआ 9 तारीख से 10 तारीख से, उसमें मैं ये चीज कैसे बता सकता हूं मात्र 10 दिन में कि कितने फॉर्म पड़े। ठीक है, तो ये आरटीआई रिप्लाई मैंने डाल दिया, जैसे आएगा वीडियो बना दूंगा। सेफ एंड रेड जोन कुछ भी नहीं है। सेफ और रेड बस इतना मान लीजिए कि जितने भी हिंदी भाषी क्षेत्र हैं, चाहे वो यूपी के हैं, चाहे वो बिहार के हैं, चाहे वो राजस्थान के हैं, चाहे वो आपके अदर हिंदी भाषी क्षेत्र है, उन सभी की कट ऑफ ज्यादा जाती है। जैसे गोरखपुर उठा लीजिए या आरआरबी पटना उठा लीजिए, ये सभी ऐसे जोन है जो कि हिंदी भाषी है, वहां पर सिंपल सी बात है कट ऑफ ज्यादा जाएगी। और जो भी आपके पास ऐसे हैं जो थोड़ा सा कह सकते हैं रूरल एरिया से बिलोंग कर रहे हैं, वहां पर भी आईटीआई करने वाले छात्रों की संख्या ज्यादा होती है, तो वहां पर भी कट ऑफ ज्यादा जानी है। इसके बारे में आपको बहुत ऐसा विचार नहीं करना कि यार यहां पर तो कट ऑफ इतनी है मैं नहीं भाव भरूंगा, कुछ भी फर्क नहीं पड़ता।
और इस बार तो इतना कंपटीशन होगा क्योंकि सिर्फ एक सीबीटी होगा। इससे पहले टेक्नीशियन का कितने ऐसे साथी जिन्होंने 2018 वाला टेक्नीशियन का फॉर्म भरा था, जरा यस बता दो, 2018 वाली भर्ती जहां पर इतने सारे पैंसठ हजार पद देखने को मिले थे। शुरुआत में बढ़े, वैकेंसीज आई, फिर बढ़े, फिर बढ़े, इस तरीके से। क्या वहां सीबीटी वन हुआ था, फिर सीबीटी टू हुआ था, प्लस उतनी ज्यादा वैकेंसीज थी। अब सोचो कहां पर आठ नौ हजार भर्तियां, कहां पर साठ पैंसठ हजार भर्तियां, यही से कट ऑफ बहुत सारे चीजों पर असर पड़ जाएगा। कहां पर दो सीबीटी हो रहा है, पहले सीबीटी वन देंगे फिर आराम से सीबीटी टू देंगे, और कहां पर सिर्फ एक सीबीटी हो रहा है। तो क्या मुझे यह बताने की आवश्यकता है कि कौन सा रेड है और कौन सा येलो है, कौन सा व्हाइट है, कौन सा क्या है? नहीं ना हो सकता। जब जहां पर सिर्फ एक सीबीटी होगा तो बताओ यार वहां कट ऑफ हाई नहीं जाएगी क्या, और वहां पर खूब ज्यादा कंपटीशन नहीं होगा क्या? और वैसे भी सिलेक्शन तो सिर्फ उसी का हो रहा है जिसने ईमानदारी से पढ़ाई करी होगी, जिसने अपने सब्जेक्ट को लेकर फोकस रखा होगा, जो हमेशा मॉक टेस्ट दे रहा होगा और जो बेहतर तरीके से पढ़ाई कर रहा होगा। सिलेक्शन तो सिर्फ उसी का होना है। और ये कट ऑफ का खेल या कौन सा जोन सोफ है, कौन सा जोन ये है, उससे तो किसी को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। हाँ, वैकेंसी ज्यादा तो थोड़ा असर पड़ जाता है कि मेरे सिलेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, लेकिन एक सीबीटी है तो बच्चा ये दिमाग में मान के चलो कि खूब ज्यादा तगड़ा कंपटीशन होगा, बाहर हो जाओगे, अगली बार भर्ती तो आएगी, लेकिन क्या आपके अंदर वही जुनून होगा कि नहीं होगा, इसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। इसलिए इसी बार पढ़ लो ताकि अगली भर्ती में आपको कोई ये ना कह पाए कि तुम भी पढ़े होते तुम्हारा सिलेक्शन हो जाता, अब तो 2000 भर्ती है, तुम क्या सिलेक्शन लोगे। 9000 भर्ती है, पूरी जान लगा दो, अगली भर्ती से पहले पहले आपके पास ज्वाइनिंग लेटर आ जाए, मस्त उसके बाद जीवन जियो, कुछ भी आपके लिए दिक्कत नहीं रह जाएगी। अब क्या कम फॉर्म फिलअप से कंपटीशन कम होता है? ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। जो आपके पास ज्यादा फॉर्म फिलअप है, जैसे बिलासपुर, वहां भी खूब कंपटीशन होगा, बल्कि वहां ज्यादा ही होगा। वैकेंसीज कम होगा, फॉर्म कम भी पड़े हैं वहां पर, तभी भी कंपटीशन वहां पर ज्यादा होगा। तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता बच्चों कि कहां पर कितने फॉर्म पड़े हैं, कहां पर कितने फॉर्म नहीं पड़े हैं। फर्क पड़ेगा तो मैं आपके लिए वीडियो के थ्रू बता दूंगा। अगर मुझे ऐसा लगता है यार ये जोन में इतनी वैकेंसी है फिर भी बच्चों ने कम फॉर्म कम फॉर्म पड़े, क्या ऐसा कारण रह गया, तो मैं आपके लिए वीडियो जरूर बना दूंगा, उसको जरूर देख लीजिएगा। अब आपके काम की बातें करते हैं, कितने ऐसे साथी जिन्होंने पढ़ना शुरू कर दिया, क्योंकि ज्यादातर ने नहीं शुरू किया, मुझे ऐसा पता है। इंतजार कर रहे हैं कि फॉर्म भर लेंगे आराम से, फिर जाएंगे पढ़ना शुरू करेंगे, कहीं से कोर्स लेंगे, कहीं से वीडियोज लेंगे, कहीं से वो लेंगे। ज्यादातर साथी ये कर रहे हैं। और अगर ये कर रहे हो तो विश्वास मानना कि अगली बार का टेक्नीशियन का इंतजार करिए, वो फिर भर्ती कहा रेलवे ने अप्रैल में निकालेंगे, उसमें आप फिर आपके उसके काबिल आप हो जाएंगे। और अगर नहीं तैयारी करा है तो आपके लिए वही होने वाला। और अभी भी समय है, होली में सिर्फ एक या दो दिन अपने लिए मजे के लिए रखिए, उसके बाद सिर्फ पढ़िए, उसके पहले सिर्फ पढ़िए, बाकी सभी चीजें दिमाग से हटा दीजिए, क्योंकि इतनी लगातार रेलवे में भर्तियां बहुत कम देखने को मिलती है। हो सकता है अगली बार भर्ती आए और सरकार उसको इतना लंबा खींच ले कि आपको उस नौकरी का ही वैल्यू ना रह जाए, तो आप क्या करेंगे। इसलिए ऐसा बहुत कम मौका आता है कि रेलवे जैसी बड़ी संस्था समय पर सारी चीजें बच्चा करा रही होती है, तो आप उस चीज में जरूर से जरूर आइए। अब आइए आपके पास मैं दिखाता हूं कि टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट का और ग्रेड थर्ड का क्या-क्या सिलेबस है, आपको क्या पढ़ना बेसिकली।
ग्रेड फर्स्ट में बहुत बेहतरीन तरीके से अगर आपने गणित कर ली जहां पर 20 नंबर आने हैं और यहां पर ट्वेल्थ वाली गणित आना है। ट्वेल्थ की गणित के लिए हम अपने जो पेड बैचेज हैं, मैं इसकी बड़ाई नहीं कर रखी, पेड बैचेज आप ले लो। ज्यादातर बच्चा टेक्नीशियन के फर्स्ट और थर्ड में md classes के पेड बैचेज से ही जुड़ा होगा, क्योंकि कुल मिला के साढ़े सात हजार से एडमिशन अगर सोचो md classes में हो चुके हैं तो इसका मतलब यूट्यूब पर पढ़ाई करने वाला मैक्सिमम बच्चा md classes से ही जुड़ा है। और मैं यहां पर भी पूछूंगा तो ज्यादातर बच्चों के ही md classes से ही जुड़ने के कमेंट आएंगे और खूब खुश है बच्चा, खूब बेहतर तरीके से पढ़ रहा है और खूब मजा आ रहा है उस बैचेज में। इसके लिए मैं आपके पास तुरंत, क्योंकि यहां पर ट्वेल्थ वाली मैथ है, अभी मैं यहां पर क्या करने वाला हूं, एक नया टीचर होली के बाद लेकर आऊंगा जो सिर्फ ट्वेल्थ लेवल की चीजें आपको पढ़ा रहे होंगे और वो खूब बेहतर ऑफलाइन के टीचर हैं और ऑफलाइन में ट्वेल्थ में वो बहुत बेहतर पढ़ाते हैं। अब देखिए कमेंट आने लगे बच्चों के कि हाँ भाई जुड़े हैं, तो मैं आपके ये हेडेक यहां से खत्म कर दूंगा। बेसिक साइंस इंजीनियरिंग में होली के बाद ही शुरुआत करूंगा, ताकि होली में भी अगर कोई बच्चा कोर्सेज से जुड़ रहा है जहां पर ऑफर चल रहा है उसके लिए समस्या न रहे। ये दो नई चीजों को पढ़ने के लिए वो पूरी तरीके से नया लाइव बैच से जुड़ के आराम से पढ़ पाएगा। अब आपके पास जनरल अवेयरनेस की क्लासेस मैंने पेड में शुरू कर दी है, दस नंबर का आएगा, लेकिन फिर भी मैं आपको सारी क्लासेस वहां लाइव कराऊंगा और सब कुछ आपको पढ़ाऊंगा, क्योंकि मैं इस दस नंबर को नहीं देख रहा, मैं ये देख रहा हूं कि आपको दस नंबर यहां से भी कवर होगा। हो सकता है आप में से ज्यादातर बच्चा एनटीपीसी भरेगा, वहां तो आपके जीके जीएस की इंपॉर्टेंस होगी। हो सकता है कोई बच्चा रीजनिंग पढ़ेगा, वहां भी तो आरपीएफ का फॉर्म भरेगा, वहां पर भी तो जीके जीएस जरूरत होगी। तो मैं ये दस नंबर नहीं देख रहा, मैं आपसे ये थोड़ी कहूंगा कि नहीं अब तुम इस वाला कोर्स को ले लियो तो अगला भी ले लो, अगला भी ले लो। इसीलिए मैंने जो चालक बैच लेकर आया था, मैंने कहा था कि जिन बच्चों ने भी चालक बैच ज्वाइन किया उसको टेक्नीशियन का बैच लेने की आवश्यकता नहीं है, और अभी भी अगर आपने चालक बैच ज्वाइन किया तो आपको लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ठीक है, रीजनिंग की क्लासेज आपकी चल रही हैं, कंप्यूटर की क्लास भी मैंने शुरुआत कर दी और ऐसे टीचर आपको दिया है रिया मैम, जो कि ग्राम पंचायत अधिकारी जैसे बड़े एग्जाम्स के लिए वो पढ़ा रही हैं, और आप में तो कंप्यूटर का कुछ भी सिलेबस नहीं है, उसके अकॉर्डिंग देखा जाएगा तो। तो अगर आप अभी बैचेस से जुड़ते हैं, वो आपकी इच्छा है फाइनली कि आपको कहां पढ़ना है कहां नहीं पढ़ना, मैं आपको लोड नहीं दे सकता, लेकिन फिर भी अगर आप इस होली में जुड़ेंगे तो आपके लिए मैं ये फायदा हो पाएगा कि होली के बाद से यानी 28 तारीख या 29 तारीख से आपको गणित की और बेसिक साइंस की क्लासेस में मैं शुरुआत करूंगा। कंफर्म कौन सी डेट होगी वो एप्लीकेशन में ही पता चलेगी, तो वो भी आपके लिए फायदेमंद हो जाएगी। बाकी तीन क्लासेज आपके लिए चल रही है, ये ग्रेड फर्स्ट वालों की बात है। अब रही ग्रेड थर्ड की। ग्रेड थर्ड में क्योंकि सब्जेक्ट में वेरिएशंस काफी नहीं है, सारे नॉर्मल सब्जेक्ट है जो हम सभी परीक्षाओं के लिए पढ़ते हैं। इसमें मैथमेटिक्स की क्लासेस मैंने शुरुआत कर दी, पूरी मैथ आपको मैं ही पढ़ा रहा हूं, एडवांस आपको सौरभ सर पढ़ाएंगे। रीजनिंग की क्लास शुरुआत हो चुकी है, साइंस की भी शुरुआत हो रही है, जीके जीके भी जीएस भी शुरुआत हो चुकी है। कुल मिला के चार से पांच दिन अभी हुए हैं। किसी भी एग्जाम में बच्चों अगर सिलेक्शन लेना है ना, तो ईमानदारी से पढ़ने के साथ साथ आपको सिर्फ तीन चीजों पर फोकस करना होगा। अगर आपने इस तीन चीजों पर फोकस कर लिया तो आपको सिलेक्शन से कोई नहीं रोक सकता, लेकिन आपके अंदर ईमानदारी होनी चाहिए कि आप जो पढ़ रहे हो वो वाकई में पढ़ रहे हो, सिर्फ कोटा पूर्ति नहीं कर रहे हैं कि चलो ठीक है कर लिया कर लिया अब देखा जाएगा आगे। अभी यहां पर समझिएगा, अभी पवन सर की क्लास चल रहा, अच्छा करके ही आए, चलिए ठीक है।
सबसे पहला होता है थ्योरी कंप्लीट करना। अब थ्योरी कंप्लीट करने के लिए देखो दो ऑप्शंस है। पहला ऑप्शन है या तो आप ऑफलाइन पढ़ लो, लेकिन अब आप ऑफलाइन अगर आप पढ़ना चाहते हो आप पढ़ सकते हो, कोई समस्या नहीं है। अब आप ऑफलाइन के लिए जाओगे, शहर में रहोगे, दस हजार पांच हजार महीने का खर्चा करोगे, पांच हजार दस हजार से कम कोई कोर्स आपको ऑफलाइन में नहीं मिलता, उससे ज्यादा अच्छा कोर्स आपको ऑनलाइन में देखने को मिल जाता है उससे कम समय में। तो मैं इसकी वैल्यू बच्चों को कभी नहीं देता हूं कि इस चीज को करो। हाँ, ऑफलाइन जाके आप टेस्ट दे सकते हो, जो कि हम परख के नाम से शुरुआत करते हैं, तो आपके लिए वो फायदेमंद वहां पर हो जाएगा। हम थ्योरी कहां से कंप्लीट करेंगे? आपको MD classes का ही नहीं, आपको किसी का भी कोर्स अगर अच्छा लगता है तो आप उसका ले लेना, लेकिन सबसे पहला आपके पास काम है कि थ्योरी कंप्लीट करो। और इसीलिए जो मैं अपना टेक्निकल फर्स्ट और टेक्नीशियन थर्ड बैच आपके लिए लेकर आया हूं, टेक्नीशियन वाला, इसमें हमने बच्चों को टारगेट दे दिया है कि तीन से साढ़े तीन महीना बच्चा लगेगा, लेकिन ईमानदारी से ऐसा कोर्स पढ़ा के खत्म करेंगे ना कि आपको दूसरे किसी कोर्स की आवश्यकता नहीं पड़ेगी कि आप आरपीएफ का ले लो, आप इसका ले लो, आप उसका ले लो, सब यहीं से कवर हो जाएगा। लेकिन तीन साढ़े तीन महीना आपको मुझे ईमानदारी से देने पड़ेंगे। अगर इसके लिए राजी हो तभी कोर्सेज से जुड़ना। शुरुआत में दो दिन पढ़ोगे, चार दिन पढ़ोगे, दस दिन पढ़ोगे, फिर नहीं पढ़ोगे तो ना मैं आपको सिलेक्शन दिला पाऊंगा, ना खुद आपका हो पाएगा। इसीलिए अगर ईमानदारी से पढ़ सकते हो तभी जुड़िएगा, क्योंकि प्राइस बहुत कम रखा है। तो बहुत सारे ऐसे बच्चे आ जाते हैं जो किसी अन्य कोचिंग में भी पढ़ रहे हैं, यहां भी पढ़ रहे हैं, और फाइनली फिर वहां वाली कोचिंग छोड़ के आते हैं, कहते हैं कि सर यहां पर कंटेंट भी मिल रहा है, यहां पर सब कुछ मिल रहा है, तो आप यहां पर जुड़ सकते हैं। ठीक है, अब हमने सारी थ्योरी कंप्लीट कर दी। हम जैसे जैसे थ्योरी पढ़ते जाएंगे ना, आप रिवीजन करते जाना। हमेशा एक चीज का ध्यान रखना कि आप कहीं से भी पढ़ रहे हो ना, रात में सोने से पहले दिन भर जितना भी पढ़ा है उसका रिवीजन जरूर करेंगे। क्या ऐसा करते हैं सभी बच्चे? हाँ या ना में किसी से भी पढ़ रहा हूं। और मैं भी अपने पेड क्लास में बोलता हूं, बच्चा अपने से ईमानदार रहो, बाकी दुनिया आपको खुद ही आगे लेके चली जाएगी। आप इस बात को ध्यान रखना कि जितना भी पढ़े हो ना, उसमें आखिरी में सोते समय रिवीजन जरूर कर लेना, कभी नहीं भूलोगे। हम भूल जाते हैं ना, चार दिन पहले पढ़ा हुआ, दो दिन पहले पढ़ा हुआ, हम भूल जाते हैं। क्यों? क्योंकि हम रिवीजन नहीं करते। हम सोते समय उसको रिवीजन कर लें, फिर संडे को जाके पूरा एक साथ रिवीजन कर ले, खत्म हो गया वो मामला। और हम अपने आप को प-, प-, वो करने के लिए या अपना जो हम पढ़ रहे हैं उसको पहचानने के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को जरूर लगाएं। कोई किताब ना लगाए कि नहीं चलो भाई हमें ये वाली किताब मिल गई तो हम वो लगा लिया, कुछ नहीं, हमें प्रीवियस ईयर लगाना ताकि हम ये तो समझ पाए कि जिस परीक्षा के लिए हम पढ़ रहे हैं उसमें क्वेश्चन फंसेंगे कि नहीं फंसेंगे। इसके लिए हमने अपने एप्लीकेशन में फ्री में एएलपी टेक्नीशियन का कंप्लीट प्रीवियस ईयर सेक्शन का प्रीवियस ईयर सेक्शन के अंदर आपको पूरा का पूरा पीडीएफ दिया है। आप पढ़ो, डेली एक सेट लगाओ, आराम से सिलेक्शन हो जाएगा, कोई नहीं रोक सकता। अब इतनी चीजें करोगे, इसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा? इसके बाद आपको बुक्स और टेस्ट पे फोकस करना पड़ेगा। बुक्स किस लिए लगानी पड़ेंगी आपको? आपकी प्रैक्टिस के लिए लगानी पड़ेगी। अगर प्रैक्टिस नहीं करोगे तो सिलेक्शन नहीं होगा, ये बात आपको अच्छे से पता है। तो बुक्स बच्चा किसके लिए लगाना है? हमें अपने सिलेक्शंस के लिए लगाना है, ताकि हम बेहतर कर पाए और हम शानदार कर पाए, नहीं तो हमारे लिए मुश्किलें बढ़ती जाएंगी और फिर हम आराम से उस चीजों को कवर नहीं कर पाएंगे। ठीक है, चलिए अब हमारे पास टेस्ट को भी देना आवश्यक है। टेस्ट के लिए अभी आप इंतजार करिए, अभी आप ऐप पर फ्री वीकली टेस्ट दीजिए। आखिरी में मैं बहुत कम प्राइस में मात्र उनचास से पचास रुपए में अभी से बोल दे रहा हूं, चाहे कितना भी खर्चा क्यों ना आ जाए, मैं एप्लीकेशन पर परीक्षा के एक महीने पहले पहले सिर्फ उनचास से पचास रुपए में आपके पास पूरा का पूरा कोर्स लेकर चलाऊंगा। जो पूरा टेस्ट होगा उसमें बहुत सारी संख्या में टेस्ट दे दूंगा, आप वही पढ़ लेना, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है, तो अभी बुक्स हमारी जो साइंस की, साइंस की किताब का बहुत सारा बच्चा इंतजार कर रहा है। कितने ऐसे साथी जिन्होंने ये वाली किताबें मंगा ली हैं जो आपके पास असिस्टेंट लोको पायलट की गणित की और रीजनिंग की किताब आ रही, ज्यादातर बच्चों ने मंगाई है। इससे और शानदार तरीके से इसमें हमने डिस्क्रिप्शन बाइलिंगुअल नहीं दिया था, लेकिन इससे और ज्यादा बेहतर और ज्यादा बेहतरीन जहां पर डिस्क्रिप्शन भी बाइलिंगुअल दिया है, साइंस की किताब लेकर आ रहा है, वो आप ले लेना। कॉम्बो तीनों की बहुत कम प्राइस में करेंगे, अभी होली के बाद छपेगी, उसको भी दस हजार में छपवाया है और ये भी दस हजार किताबें छपी थी, ऑलरेडी खत्म हो चुकी है, इसलिए आउट ऑफ स्टॉक आपको अभी हर जगह दिखेगा। तो वो भी आपको एक साथ मिलेगी, लगभग चार से पांच दिन का समय दीजिए, होली के एक दो दिन के बाद वो भी किताबें हम निकाल देंगे, वो भी आपको मिल जाएंगी। ठीक है, वहां से आपको सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। अब प्राइजेस देख लो कि अगर आपको पढ़ना है तो आपको क्या करना पड़ेगा। आपको अगर यहां पर देखना है तो आपके पास ऑफर चल रहा है सारे कोर्सेज पर। ग्रेड वन का बैच मात्र पांच सौ साठ रुपए का है, कोई कूपन कोड नहीं लगाना। जो भी बच्चा ग्रेड वन का है वो ग्रेड वन से जुड़ जाएगा। बेसिक साइंस भी इसी में है, कंप्यूटर भी इसी में है, गणित भी इसी में है, मैथ भी ट्वेल्थ वाली इसी में है, नॉर्मल मैथ भी इसी में है, सब कुछ इसी में है। अगर टेक्नीशियन थर्ड से जुड़ना है तो इसकी प्राइस मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपए है, आप आराम से इस प्राइस से जुड़ सकते हैं। और रिव्यू आप बच्चों से ही ले सकते हैं जिन्होंने भी कोर्स को जुड़ा है, या अपने किसी साथी से पूछ लीजिएगा MD classes का रेलवे कोर्स कैसा, आपको वो बता देगा। मैं ज्यादा इसके बारे में बच्चों नहीं बोलूंगा। एएलपी चालक ये भी मात्र तीन सौ निन्यानवे का है, लेकिन ये सिर्फ सीबीटी वन वाले बच्चों के पास है। लेकिन अगर आपने चालक ले लिया तो ये दोनों, ये टेक्नीशियन थर्ड वाला तो लेने की आवश्यकता नहीं है, फर्स्ट ले लीजिएगा, क्योंकि यहां पर बेसिक साइंस और बाकी सभी चीजें अलग होती हैं। ठीक है, आपको यहां पर जो है सभी कोर्सेज पे छूट देखने को मिलेगा। कैसे जुड़ोगे जरा समझ लीजिए। पेड कोर्स वाले सेक्शन में जाइए, MD classes का ऑफिशियल एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा, ज्वाइन नाउ का बटन आएगा, जो भी कोर्स से जुड़ना चाहते हैं यू आपके व्हाट्सएप पर पेमेंट का लिंक आएगा, वहां से पेमेंट कर लीजिएगा, आप वहां पर कोर्सेज से जुड़ जाएंगे। ठीक है, बाकी ये छोटी सी वीडियो देख लीजिए, आपको पता चल पाएगा कि आप किस कोर्स से कैसे जुड़ पाएंगे। बस आपसे यही कहना चाहते हैं कि सभी चीजों को हटाइए कि क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, क्या करना है, क्या करना है, सब कुछ हटाइए। MD classes पे एक बार भरोसा दिखाइए, आपके बड़े भाई ने दिखाया था तो उनका सिलेक्शन रेलवे में हो चुका है, अब आप भी भरोसा दिखाइए, आपको निराश तो नहीं करेंगे और आपको इतना बेहतर बना देंगे जितना आपने सोचा भी नहीं होगा, पूरी एनर्जी के साथ। Thank you so much to all of you, बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार साथियों, कैसे आप सभी? आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। इस होली को मनाने और भी ज्यादा धमाकेदार हम लेकर आ चुके हैं अपने सभी कोर्सेज पे सत्तर परसेंट तक का डिस्काउंट। यानी अगर आप एसएससी, रेलवे, उत्तर प्रदेश की किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपको सभी पर बाईस तारीख से लेकर अट्ठाईस मार्च तक का सत्तर परसेंट तक का डिस्काउंट देखने को मिलेगा। तो देर किस बात की, अभी डाउनलोड करिए MD classes का official app, Google Play Store पर सर्च करके खुद को रजिस्टर करिए, अपना नाम, मोबाइल नंबर, बाकी सभी चीजें डालकर पेड कोर्स वाले सेक्शन में जाइए और अपने मन पसंदीदा कोर्सेज को चुनिए। ज्वाइन पर क्लिक करते ही आपके व्हाट्सएप पर पेमेंट लिंक आ जाएगा। उस लिंक पर क्लिक करते ही पेमेंट कर दीजिएगा। ध्यान रखिएगा, यह पूरा ऑफर बिना किसी कूपन कोड के आपको देखने को मिलेगा और पेमेंट के बाद आपके माई कोर्सेज में आपके कोर्सेज दिख जाएंगे। किसी भी समस्या या जानकारी के लिए आप दिए गए नंबरों पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। धन्यवाद। नमस्कार साथियों, कैसे आप सभी? आप सभी।